अवस्थाएं होती हैं, ठीक है, कोर्सेज होते हैं, इनके बारे में देखते हैं। सो, सबसे पहले यहाँ पे जो अपर कोर्स, ठीक है, अपर कोर्स को यहाँ पे यूथ भी बोला जाता है या युवा अवस्था भी बोला जाता है। So upper course, upper course में यहाँ पे क्या होगा, ये बेसिकली जो हिली एरियाज होते हैं, हिली एरियाज, ठीक है, तो यहाँ पे देखने को मिलेंगे हिली एरियाज, जो माउंटेन यहाँ पे स्लोप देखने को मिलेगी ऊपर वाली, ठीक है, तो यहाँ पे आपको क्या देखने को मिलेंगे, अपर कोर्स देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको जो एक्शंस देखने को मिलेंगे, एक तो इरोजन देखने को मिलेगा और एक वेदरिंग देखने को मिलेगा, और एक वेदरिंग देखने को मिलेगा, ठीक है। इरोजन देखने को मिलेगा, ऑब्वियस है, यहाँ पे जब ऊपर से यहाँ पे नदियाँ आएंगी तो यहाँ पे चट्टानों को काटती हुई आएंगी, चीरती हुई आएंगी, ठीक है, अपने साथ सिल्ट लेके आएंगी, बहुत कुछ यहाँ पे डेब्रिस वगैरह वो लेके आएंगी, ठीक है। और यहाँ पे जो नदियाँ होंगी इनकी जो स्पीड होगी, इनकी जो स्पीड होगी वो बहुत ज़्यादा तेज होगी, ठीक है। तो यहाँ पे जो अपर कोर्स है या यूथ या युवा अवस्था हिंदी में बोलते हैं, तो इसके बारे में ये बेसिक बातें आपको पता होनी चाहिए। हिली एरियाज में आपको देखने को मिलेगी स्लोप्स, ठीक है, यहाँ पे इरोजन, वेदरिंग, ये सभी प्रोसेस यहाँ पे देखने को मिलेंगे। इनकी स्पीड यहाँ पे बहुत ज़्यादा तेज होगी। दूसरा यहाँ पे मिडल कोर्स, मिडल कोर्स ये ऐसे मैच्योर बोलते हैं या इसे कौन सी अवस्था बोलेंगे, प्रौढ़ अवस्था बोलेंगे, ठीक है। जैसे यहाँ पे जो छोटे बच्चे होते हैं उनमें कितनी ज़्यादा एनर्जी होती है, इतना ज़्यादा यहाँ पे खेलते कूदते हैं, ठीक है, तो बहुत ज़्यादा मस्ती यहाँ पे करते हैं जो छोटे बच्चे होते हैं। लेकिन जैसे ही वो यहाँ पे बड़े होते हैं, यहाँ पे 20 से 30 उम्र के बीच में यहाँ पे आते हैं, तो वो थोड़े से सुस्त हो जाते हैं, ठीक है। तो ये आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये छोटे बच्चे यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे 4 से लेके 15 साल तक की उम्र के, ठीक है, एज एन एग्जाम्पल मतलब कि समझने के लिए। अब यहाँ पे ये आपको प्लेन एरियाज में देखने को मिलेगा। कहाँ पे देखने को मिलेगा, प्लेन एरियाज में देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको क्या देखने को मिलेगी, कौन से प्रोसेस देखने को मिलेंगे, यहाँ पे इरोजन देखने को मिलेगा, ठीक है, यहाँ पे इरोजन देखने को मिलेगा क्योंकि यहाँ पे कोई वेदरिंग नहीं होगी। यहाँ पे जो नदियाँ हैं वो चट्टानों को काटेंगी नहीं क्योंकि अब वो प्लेन एरिया पे आ चुकी हैं। लेकिन हाँ, यहाँ पे जो पत्थर वगैरह चट्टानें होंगी उनका यहाँ पे इरोजन होगा, ठीक है, साथ में यहाँ पे डिपोजिशन भी होगा, साथ में यहाँ पे डिपोजिशन भी होगा, ठीक है। अभी मैंने बताया डिपोजिशन क्या होता है, यहाँ पे इकट्ठा कर देना यहाँ पे, ठीक है, तो ये होगा। और यहाँ पे जो स्पीड होगी, स्पीड होगी वो क्या होगी, कम होगी कंपैरिजन टू यहाँ पे अपर कोर्स की, ठीक है। तो ये प्रोसेस यहाँ पे मिडल कोर्स में देखने को मिलेंगे या प्रौढ़ अवस्था में देखने को मिलेंगे। अब यहाँ पे बात करते हैं लोअर कोर्स की या ओल्ड, ठीक है, या वृद्ध अवस्था, मतलब कि अब यहाँ पे ये बूढ़ा हो चुका है, अब इसमें इतनी ज़्यादा एनर्जी नहीं बची है कि यहाँ पे ये यहाँ पे खूब हल्ला मस्ती, ठीक है, ये सारी चीज़ें करे। अब इसमें इतनी ज़्यादा एनर्जी नहीं बची है। तो यहाँ पे ये कहाँ पे देखने को मिलेगा, जो नदियों का माउथ होता है, ठीक है, मुहाना होता है, वहाँ पे देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको क्या देखने को मिलेगा, डिपोजिशन देखने को मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे डिपोजिशन मतलब कि यहाँ पे वो आके निक्षेपण ही करेगा, ठीक है, मतलब कि इकट्ठा करेगा जो भी सामान वो अपने साथ लेके आएगा। तो यहाँ पे स्पीड, स्पीड तो बहुत ही ज़्यादा कम, स्पीड होगी नहीं यहाँ पे, ठीक है, या बहुत ही ज़्यादा कम यहाँ पे वृद्ध अवस्था में देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये आई होप बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको समझ में आई होगी। तो चलिए नेक्स्ट यहाँ पे मूव करते हैं। अभी हम यहाँ पे ग्रेडियंट के बारे में देख लेते हैं, ठीक है। ग्रेडियंट क्या होता है, यहाँ पे इसे हिंदी में प्रवणता, ठीक है, प्रवणता बोलते हैं। ग्रेडियंट को हिंदी में क्या बोलते हैं, प्रवणता। अब ग्रेडियंट क्या होती है यहाँ पे, ग्रेडियंट बेसिकली यहाँ पे कि जो सी लेवल होता है, जो सी लेवल होता है, ठीक है, यहाँ पे सी लेवल होता है, उससे यहाँ पे कितनी ऊंचाई पे यहाँ पे ये जो लैंड, ठीक है, यहाँ पे सतह जमीन है, ठीक है, ये जो हाइट होती है इसे ही यहाँ पे क्या बोला जाता है, इसे ग्रेडियंट बोला जाता है, ठीक है। यहाँ पे ये जो हाइट होती है मतलब कि सी लेवल पे कितनी ऊंचाई पे है, इसे ग्रेडियंट बोला जाता है। अब यहाँ पे जितना ज़्यादा ग्रेडियंट होगा उतनी ही ज़्यादा यहाँ पे आपको हाई स्लोप देखने को मिलेगी। जितनी ऊंचाई पे होगा नदियाँ उतनी ही तेज़ी से यहाँ पे नीचे होंगी। नदियों को जो यहाँ पे शक्ति मिलती है वो किससे मिलती है, उसकी ग्रेडियंट से मिलती है। मतलब कि जितनी ज़्यादा ऊपर होंगी नदियाँ उतनी तेज़ी के साथ आएंगी, इतना ज़्यादा हाहाकार मचाएंगी यहाँ पे नदियाँ, ठीक है। तो यहाँ पे आपको पता होना चाहिए ग्रेडियंट क्या होता है, यहाँ पे ये बेसिकली हाइट होती है, ठीक है। ग्रेडियंट क्या होता है, यहाँ पे हाइट होती है। तो इसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए ग्रेडियंट क्या होता है। उसके बाद अब यहाँ पे कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन के बारे में जान लेते हैं कि जो अलग-अलग स्थलाकृति रिवर के द्वारा यहाँ पे बनती हैं, ठीक है। सबसे पहले वी शेप्ड वैली क्या होती है। वी शेप्ड वैली जब यहाँ पे दो पहाड़ों के बीच, दो पहाड़ों के बीच, ठीक है, इस प्रकार से पहाड़ बनाते हैं। जब भी बचपन में हम या छोटी क्लासेस में जब भी आप सीनरी बनाते थे तो दो पहाड़ों के बीच जब भी यहाँ पे नदी आती है, ठीक है, तो क्या बनती है, वो वी शेप्ड घाटी बनती है। अब यहाँ पे देखो जो इंग्लिश का अल्फ़ाबेट है वी, तो इसके जैसे यहाँ पे ये आपको दिख रही होगी वी शेप्ड, ठीक है, तो इसके जैसी यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। इसके दो पहाड़ों के बीच से जो नदियाँ आती हैं तो यहाँ पे क्या बन जाता है, वी शेप्ड यहाँ पे वैली आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे हम, मैं दिखा देता हूँ वी शेप्ड, ठीक है, तो यहाँ पे देखो ये क्या है, यहाँ पे पहाड़ यहाँ से और यहाँ से, ठीक है, इसके बीच में यहाँ पे क्या जा रही है, ये नदी जा रही है। तो यहाँ पे ये क्या बन रही है, वी शेप की घाटी बन रही है यहाँ पे, वी शेप, ठीक है, इसके बीच में यहाँ पे क्या जा रही है, नदी जा रही है, तो यहाँ पे वी शेप्ड। आई होप आपको इतना समझ में आया होगा, ठीक है। अब यहाँ पे हम देख लेते हैं गोर्ज। गोर्ज क्या होता है, गोर्ज क्या होता है, जब यहाँ पे ये वी शेप्ड वैली है, ठीक है, अब यहाँ पे हजारों लाखों साल के बाद, हजारों साल के बाद यहाँ पे क्या होगा, इसी प्रकार से यहाँ पे नदियाँ फ्लो करती रहेंगी, फ्लो करती रहेंगी, तो यहाँ पे ये वाला जो हिस्सा है ये और ज़्यादा यहाँ पे गहरा हो जाएगा। जब ये जो वी शेप्ड है जब और ज़्यादा गहरा हो जाएगा तो इससे क्या बोला जाता है, इसे गोर्ज बोला जाता है। क्लियर। तो यहाँ पे वी शेप्ड जब और ज़्यादा यहाँ पे गहरा हो जाएगा तो उसे क्या बोला जाएगा, उसे गोर्ज बोला जाएगा, ठीक है। तो गोर्ज की भी हम यहाँ पे एग्जाम्पल देख लेते हैं। ये देखो, पहले हमने यहाँ पे वी शेप्ड वैली देखी थी, अब यहाँ पे जो गोर्ज होगा और ज़्यादा गहरा हो जाएगा। यहाँ पे देखो जैसे नदियाँ जाती रहेंगी यहाँ पे इसे यहाँ पे काटती रहेंगी, काट काट के यहाँ पे इन्होंने और ज़्यादा इसे गहरा बना देंगी, तो इसे क्या बोला जाएगा, इसे गोर्ज बोला जाएगा, ठीक है। वी शेप्ड को जब और ज़्यादा काट दिया जाता है तो क्या बन जाता है, गोर्ज बन जाता है। उसके बाद कैनियन, कैनियन या आई शेप्ड वैली। अब यहाँ पे जब गोर्ज और ज़्यादा डीप हो जाते हैं, गोर्ज जब और ज़्यादा डीप हो जाते हैं तो क्या बन जाता है यहाँ पे कैनियन या आई शेप्ड आई शेप्ड वैली। मतलब कि यहाँ पे ये वाला जो बीच वाला हिस्सा है तो इसे यहाँ पे पूरी तरह यहाँ पे काट दिया जाएगा नदियों के द्वारा। जब काट दिया जाता है नदियों के द्वारा तो यहाँ पे इस प्रकार से, ठीक है, यहाँ पे नदियाँ देखने को मिलेंगी। अब यहाँ पे ये क्या है, आई शेप्ड वैली देखने को मिल रही है, इसे ही क्या बोला जाता है, इसे कैनियन बोला जाता है, ठीक है। तो कैनियन आपको यहाँ पे यूएसए में एक कोलोराडो रिवर देखने को मिलेगी, कोलोराडो रिवर। यहाँ पे आपको एक ग्रैंड कैनियन देखने को मिलेगा, पूरे विश्व में सबसे बड़ा, ठीक है। कहाँ पे देखने को मिलेगा, ये यूएसए में कोलोराडो रिवर है, यहाँ पे ग्रैंड कैनियन आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो समझ में आया, यहाँ पे वी शेप्ड जो घाटी होगी जैसी वो और गहरी होगी, ठीक है, उसका मुंह यहाँ पे नीचे खुल जाएगा और तो क्या बन जाएगा, गोर्ज बन जाएगा। गोर्ज जब और ज़्यादा यहाँ पे कट जाएगा तो वो एक आई शेप की घाटी यहाँ पे बन जाएगी। वी शेप्ड जब गहरा होगा गोर्ज बन जाएगा, गोर्ज और ज़्यादा गहरा हो जाएगा तो कैनियन या आई शेप्ड की घाटी बन जाएगी, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे कैनियन भी देख लेते हैं एक बार। यहाँ पे आई थिंक कैनियन ये नहीं खुलेगा, हम्म खुल गया। तो यहाँ पे देखो ये क्या है, यहाँ पे आई शेप्ड वैली, ठीक है, ये क्या है यहाँ पे ग्रैंड कैनियन। अब यहाँ पे ये जो नदी आ रही थी इसने यहाँ पे ये जो चट्टानें आप देख रहे हैं यहाँ पे इतना ज़्यादा यहाँ पे चट्टानों को इसके द्वारा काट दिया गया है, ठीक है। यहाँ पे ऐसे नहीं है कि ये दस पंद्रह साल में बने हैं, ये हज़ारों लाखों साल लग जाते हैं यहाँ पे ये सारे प्रोसेस।